हेलो गाइज वेलकम चुआ चाना ब्रेलिंग तो आज मैं आपको कराऊंगी इंग्लिश प्रेल का चैप्टर 14 चैप्टर 14 में हमारा 2 इंटू और यह तीनों कॉंट्रेक्शन से और इनके डॉट से तू का डॉट आपका 2 3 5 इंटू का डॉट है इंटू में पहले आपका इं इनका कॉंट्रेक्शन है और फिर 2 का कॉंट्रेक्शन है इनका कॉंट्रेक्शन होगे आपका 3 5 और 2 का कॉंट्रेक्शन हो गया 2 3 5 बाए का कॉंट्रेक्शन है आपका 3 5 6 और इन तीनों कॉंट्रेक्शन को यूज करने का रूज यह है कि जब भी आप इनका यूज करेंग तुरंट बाद इन्टू का जो डॉट है वो यूज करना है सो एक्जाम्पल देखते हैं इसमें है ही वाग्ड इन्टू दा रेन ही लिखा देन वाग्ड वाग्ड में हमने यहां इडी का कॉंट्रेक्शन यूज किया उसके बाद विदाउट सेल लीव किये यहां हमने इन और तू इन्टू का कॉंट्रेक्शन यूज किया है ही वाग्ड इन्टू देन एक्सेल लीव किया है दो देन एक्सेल लीव किया और फिर रेन ही वाग्ड इन्टू दी रेन सो यह आपका चैप्टर फौर्टींत का सेकेंड पार्ट है ST, AR और BLE ST का contraction है 3-4 AR का है 3-4-5 और BLE का है 3-4-5-6 ST और AR ये दोनों आपके किसी भी word के starting में middle में या फिर end में कहीं भी आएंगे तो आप इसका ये contraction यूज़ करेंगे और BLE बेसिकली आपके sentence के last में आता है जैसे able हो गया, table हो गया सो उसके लिए आपको 3-4-5-6 contraction यूज़ करना है सो आपका BLE word complete हो जाएगा सो अब मैं आपको examples के थूँ समझाती हूँ कैसे आपको इन contraction का use करना है सो आपका P A S T में ST का contraction यूज़ होगा सो आपने यहां लिखा dot sex capital indicator then P A और ये आगे आपका 3-4 ST का contraction next word है आपका market market word में आपका AR का contraction use हो रहा है M then यहां पर आपने 3-4-5 लिखा AR का contraction then KET market next है आपका table word table word में आपका जो BLE है इसका contraction use हो रहा है सो आपने T लिखा A लिखा और फिर BLE का contraction लिख दिया 3-4-5-6 so chapter 14 में आपके इतने contractions ही हैं बागी हम मिलते हैं next video में chapter 15 करेंगे और तब तक के लिए keep practicing and take care